तो आखिरकार नफ्ताली बैनेट है कौन बहुत चर्चा हो रही है इनकी काफी जादा ट्रेंड कर रहे हैं ये अलग-अलग सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म्स में तो सब भी चीजों की चर्चा करेंगे आज के इस वीडियो में प्रेजेंटेड ओली बाई मी दोस्तों अगर आपको मेरे कंटेंट पसंद आते हैं और आपको लगता है कि कुछ सीखने को मिलता है तो ये अलग-अलग प्लाटफॉर्म्स में मैं एक्टिव हूँ आप फॉलो कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही साथ मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, तो चलिए नफ्ताली मैनेट के बारे में चर्चा करते हैं, बेसिकली इसराइल और पैलेस्टीन को लेके जो इशू चल रहा है पिछले एक महने से, वो तो सभी को पता ही है, उसके बारे में हम यहाँ पे डिसकस नहीं करने वाले, वो किसी और दिन हम बात करेंगे, इसराइल के जो प्रधान मंत्री है, बेंजमिन नेतन याहु जी हाँ वही, जिन्हें आपने नरेंदर मोदी के साथ देखा था, बीज के पास, बहुत अच्छे से घूंगते हुए, ओके, बहुत अच्छी दोस्ती है उनकी, तो नेतन याहु जी, अब उनके दिन खतम होने वाले हैं, as a Prime Minister of Israel, बहुत कम लोगों को ये पता है, हमें ये लगता है कि यार, बेंजमिन नेतन याहु तो कभी PM से हटी नहीं सकते, वो बहुत पावरफुल है, लेकिन दोस्तों, पिछले दो साल से, इसराइल में धंग से सरकार चल ही नहीं पा रही, दो सा तरीके से हमारी लोग सभा में बहुमत का आकड़ा 272 प्लस होता है, उसी तरीके से इसराइल की जो पार्लियमेंट है, ठीक है, उसका नाम क्या है, या आप मुझे कमेंट्स में बताइएगा, वहां बहुमत का आकड़ा है, 61, टोटल सीटे हैं 120, तो कोई भी पार्टी 61 क्र नहीं कर पाती है वहां पे, क्योंकि एक तो बहुत छोटा सा वो देश है, और बहुत सारी छोटी छोटी पार्टियां हैं, इस वज़े से किसी को भी पूर्ण बहुमत नहीं मिल पाता, बेंजामिन नेतन याहू 2009 से प्रधान मंत्री है, रिकॉर्ड 12 साल तक प्रधान मंत् क्योंकि फाइनली, opposition parties जो हैं वो unite हो रही है, नेतन याहू के अगेंस्ट, नेतन याहू के उपर bribery का, theft का, कई सारे अलग-अलग आरोब भी हैं, उनके उपर trial भी होने वाला है, तो कहीं ने कहीं नेतन याहू की image इसरायल में down हो रही है, उपर से बहुत सारे लोग ये भी कोई नहीं सोच आए, और क्या पता, इसरायल-Palestine का जो मुद्दा है, वो भी solve हो पाए, तो चले जानते हैं थोड़ा सा Naftali Bennett है, कौन, 49 साल के ये politician है, बेसिकली ये काफी जादा अमीर आदमी है इसरायल के, और बेसिकली इनके जो parents थे, वो American है, American immigrants के बेटे हैं ये, और क राइट लेफ्ट, सेंटर ये आप हम इंडिया में भी discuss करते हैं, तो ये राइट विंग बेसिकली राजनीती करते हैं, और ऐसा माना जाता है कि नेतन याहू से भी जादा राइट विंग अपने आपको ये बताते हैं, ठीक है, और साथ ही साथ यहाँ पे आपको ये भी ब पे सब रहा है चुके हैं, आपको ये पता हूगा कि West Bank को लेके Israel, Palestine के बीच में मुद्दा चल रहा है, वहाँ पर जुइज सैटलमेंट है, पलिस्टीन चाहता है कि वह सब वहाँ से खत्म हो, और पलिस्टीन चाहता है कि भी ये हमारी जगह है कहीं न कहीं इसमें किसी भी जियूस को जगह नहीं मिलनी चाहिए लेकिन इन्होंने उसकी वकालत की कि ये सारे सेटलमेंट्स जो हैं यहीं बरकरार रहने चाहिए और इस वजए से इनका काफी ज़ादा नाम हुआ इस्राइल में ये काफी जादा famous है ठीक है अब आपको मैं यहाँ पर याप ये headlines देख सकते हैं कि नेतन याहुजरिन as इस्राइल's PM में soon be ending wide ranging इस्राइल कोलिशन reaches deal to form government ठीक है तो जिस तरीके से भारत में पिछले 2-3 सालों से आपने सुना होगा खास करके 2019 लोग सभा election से पहले भी चर्चा चल रही थी कि जो मतलब जितने भी opposition parties हैं वो एक महागठ बंदन बनाएंगे है ना जिसमें सारे छोटे छोटे जितने भी हैं सब एक साथ आएंगे और उनका main focus होगा नरेंद्र Modi को हटाना तो वही चल रहा है इसराइल में और इस वज़े से बहुत सारे लोग ये भी बोल रहे हैं कि क्या पता opposition सरकार ना बना पाए और Nathan Yahoo ही continue रहें क्योंकि opposition एक जुट नहीं है उनका सिर्फ और सिर्फ एक ही common मुद्दा है वो है Nathan Yahoo के against हैं बाकी उसके अलावा उनकी सबकी अलग-अलग सोच है Palestine, Israel के मुद्दे को लेके भी अलग-अलग सोच है बाकी मुद्दो को लेके भी अलग-अलग सोच है लेकिन फिर भी वो एक साथ आ रहे हैं क्योंकि Nathan Yahoo से सब तरस्त आ चुके हैं तरस्त हो चुके हैं कहीं न कहीं तंग हो चुके हैं और अब वो चाहते हैं कि भी ये बंदा हटे चाहे कोई भी PM बन जाए तो ठीक है तो फिर बेसिकली इनके बीच में discussion और deal ये हुई है कि Naftali Bennett बेसिकली इसराइल में जो term होता है प्राइम मिनिस्टर का वो चार साल का होता है तो ये deal हुआ है कि दो साल तक Bennett रहेंगे और उसके बाद का जो दो साल होगा उसमें एक दूसरे politician है दूसरे politician है वो PM बनेंगे इसराइल के तो ये सारी चीजें कहीं न कहीं इसराइल के politics में तो आपके मन में ये भी आ रहा होगा कि फिर अभी होगा क्या इसराइल में और कभ ये PM बनेंगे तो जैसा कि इंडिया में होता है विश्वास मत है ना लोग सभा में बेसिकली वोटिंग होती है ये देखा जाता है कि भई हाँ अगर आप सरकार बनाने को एक चुक हो तो आपके पास मेजॉरिटी वोट है यानि तो उसी तरीके से वहाँ पे भी पारलिमेंटरी वोट होगा फिर वहाँ पे पता चलेगा कि भी उपोजिशन के पास required 61 वोट है यानि अगर होंगे तो ये सरकार बना पाएंगे अगर नहीं होंगे तो ये सरकार नहीं बना पाएंगे और फिर से election होगा आपको ये बताना चाहूंगा कि पिछले दो साल में इसराइल में चार election हो चुके हैं और अगर अभी भी opposition majority secure नहीं कर पाती है तो पांचवा election होगा यानि कि इसराइल की political situation बहुत ही जादा turmoil में है बहुत ही जादा confusion है वहाँ पे और आपको लग रहा होगा कि चार election क्यों हुए चार election इसले हुए हैं क्योंकि नेतन याहू की party को full majority नहीं मिली और इस वज़े से नेतन याहू अलग-अलग छोटी-छोटी parties के साथ गठबंदन बना के सरकार बनाते रहे लेकिन कुछ-कुछ महनों में जिनके साथ उनका गठबंदन था उनसे मदभेद हो गए किसी matter को लेके और वो तूटती गई सरकारे और इस वज़े से elections पे election करवाने पड़े ठीक है तो ये चीज आपको इस पार्टी के साथ नितन याहू सरकार चला रहे थे जिसके लीडर है Benny Gantz लेकिन इन दोनों के बीच में भी मदभेद हुआ ठीक है फिर उसके अलावा इसराइल बेची न्यू पार्टी है लेबर पार्टी है यामीना न्यू होप मेर्टेस आपको एक चीज यहाँ पे नोटिस करनी चाहिए वो ये कि नफ्ताली बेनेट की जो यमीना पार्टी है उसके सिर्फ साथ सीटे हैं है ना जबकि लेबर की भी साथ सीटे हैं इस पार्टी की भी साथ सीटे हैं ब्लू और वाइट की भी आठ सीटे हैं उसके बाद भी प्राइम मिनिस्टर नफ्ताली बैनेट को बनाया जा रहा है, क्योंकि पॉलिटिक्स में कई बार नंबर ओफ सीट से जारा इंपॉर्टेंट होता है परस्नालिटी, इस बंदे की जो परस्नालिटी है, इस बंदे का जो इंफ्लूएंस है, इन opposition parties का मानना है, कि अगर ये leader होंगे, तो सारे एक साथ एक जुठ हो पाएंगे, जैसे इंडिया में भी चर्चा होती है ना, इंडिया में भी चर्चा ये होती है ना, कि अगर इसको leader रखा गया, तो भई सब एक साथ आएंगे, अगर ये leader नहीं हुआ, तो कहीं न कहीं सही रहेगा हमारे लिए, तो वही वाली चीज इसराइल में भी हो रही है, तो दो साल Bennett रहेंगे, और दो साल या इर लापिड जो है, सेंटरिस्ट लीडर है, बेसिकली, वो फिर उसके बाद PM रहेंगे, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर समझनी पड़ेगी, लेकिन दिक्कत यहाँ पर बस यह आने वाली है, कि इन सारी सीटों को अगर मैं मिला दू न, 17, 8, 7, 7, 7, 6, और 6, ठीक है, तो 6, 6, 12, 7, 19, 7, 26, 7, 33, 8, कितना हो गया, 41, और लगभग कहीं न, कहीं, सारी पार्टी इसके मिला जुला के 61, 62 सीटों हो रहे हैं, ठीक है, एक और पार्टी है जिसकी 4 सीटे हैं, तो उनको अगर मैं मिला दू तो अटल 62 सीट है, तो अगर एक या दो, दो बंदे भी नेतन याहू के साइट चले गए न, तो मैजॉरिटी नहीं आईगी, और कहीं न कहीं फिर से, इलेक्शन की नौबत आ सकती है, तो नेतन याहू पूरी कोशिश कर रहे हैं, कि इन में से कोई न कोई बंदा, जिस तरीके से इंडिया में हो रहा है, भीया, पैसे दे के विधायक खरीद लो, तो नेतन याहू भी पूरी कोशिश करेंगे, इन्हें अपनी तरफ बहलाने, फुसलाने की, कि ये हमारे साइड आएं, और इनकी मैजॉरिटी ना हो, नेतन याहू ने कहा है, कि ये जो प्रपोस्ट गवर्नमेंट है, ये फ्रॉड है, फ्रॉड ओफ दे सेंचुरी है, क्योंकि इनकी ना तो सोच अलग है, आप देख सकते हो, कोई सेंटरिस्ट है, कोई सोशल डेमोक्रिटिक है, कोई लेफ्ट विंग है, सो सबकी अलग-अल इसराइल की जनता के साथ धोखा होगा, इससे जाधा डिटेल में इसराइल की पॉलिटिक्स को जानने की हमें जरुवत नहीं है, दोस्तों, पढ़ते रहिए, कीप लर्निंग, सब्सक्राइब जरूर करिएगा इस यूट्यूब चैनल राहू लगरवाल UPSC को, मिलता हूँ आप सभी से, कैसा लगा आज का वीडियो जरूर बताइए